आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा जिले में कोरोना संक्रमण की दर लगातार कम हो रही है। पिछले पाँच दिन में जिले में चालीस हजार चार सौ इकसठ लोगों की कोरोना जाँच कराई गई, जिसके सापेक्ष जिले में 25 मरीज मिले हैं। वहीं पाँच दिन में जिले में एक मरीज की मौत हुई है। पाँच दिन में कोरोना संक्रमण की दर शून्य दशमलव छः एक फीसदी रही है।
आगरा जिले में कोरोना संक्रमण की दर धीरे धीरे शून्य की ओर बढ़ रही है। पिछले पाँच दिन में इकाई संख्या में कोरोना मरीजों की पुष्टि आगरा में हुई है। आगरा जिले में पिछले पाँच दिन में कोरोना संक्रमण की दर पर एक नज़र डालते हैं। सत्रह जून को सात हजार सात सौ तैंतालीस लोगों की कोविड जाँच कराई गई, जिसमें तीन कोरोना मरीज मिले हैं। जिले में कोरोना संक्रमण की दर सत्रह जून को दशमलव जीरो तीन आठ फीसदी रही है, यानी प्रति दो हजार पाँच सौ इक्यासी लोगों की जाँच में एक कोविड मरीज की पुष्टि हुई। सोलह जून को सात हजार आठ सौ उनसठ लोगों की कोरोना जाँच कराई गई, जिसके सापेक्ष चार मरीजों की पुष्टि हुई। जिले में सोलह जून को संक्रमण की दर दशमलव जीरो पाँच फीसदी रही, यानी एक हजार नौ सौ चौंसठ लोगों की जाँच में एक मरीज की पुष्टि हुई। पंद्रह जून को आठ हजार पाँच सौ चार लोगों की कोरोना जाँच कराई गई, जिसके सापेक्ष चार कोरोना मरीज जिले में मिले। पंद्रह जून को कोरोना संक्रमण की दर दशमलव जीरो चार सात फीसदी रही, यानी दो हजार एक सौ छब्बीस लोगों की जाँच में एक मरीज की पुष्टि हुई। चौदह जून को आठ हजार पचहत्तर लोगों की कोरोना जाँच कराई गई, जिसके सापेक्ष छह मरीजों की पुष्टि जिले में हुई थी। चौदह जून को कोरोना संक्रमण की दर दशमलव जीरो सात चार फीसदी रही, यानी एक हजार तीन सौ पैंतालीस लोगों की जाँच में एक कोरोना मरीज की पुष्टि हुई। तेरह जून को आठ हजार दो सौ अस्सी लोगों की कोरोना जाँच कराई गई थी, जिसके सापेक्ष आठ मरीज आगरा जिले में मिले थे। तेरह जून को कोरोना संक्रमण की दर दशमलव जीरो नौ छह फीसदी रही थी, यानी एक हजार पैंतीस लोगों की जाँच में एक मरीज की पुष्टि तेरह जून को हुई थी। आगरा जिले में पिछले पाँच दिन में एक मरीज की मौत की पुष्टि जिला प्रशासन ने की है। जून के महीने में संक्रमण की दर लगातार गिरी है, जिसके चलते कोरोना मीटर के आंकड़े सुधरते दिख रहे हैं। जिले में अब 155 एक्टिव कोरोना मरीज रह गए हैं। Vijay Baghel, Sea News, Agra.